गाउ यह शब्द सुन्ते ही दिल को बहुत सुकून मिलता है हर किसी का कोई गाउ होता है जहां से उसकी अपनी यादें और कुछ अनोकी बातें होती है जिसके सहारे वो गाउं से दूर होकर भी अपने गाउं और लोगों को याद करके अपनी जिन्दगी गुजार लेते हैं दुनिया में ऐसे ही पांच गाउं है जो अपनी अनोखी बातों से पूरी दुनिया में जाने जाते हैं नमबर पांच पर है इटली का विगानेला गाउं इटली एक ऐसा देश है जो दुनिया में अपनी खोपसूरती के लिए जाना जाता है इसी देश का एक गाउं है जिसका नाम विगानेला है विगानेला गाउं मिलान शहर की एक गहरी घाटी के नीचे है ये गाउं पूरी तरह से घाटियों से घिरा हुआ है और इतनी गहराई में बसा है कि यहां सरदियों के मौसम में लगबग तीन महिनों तक सूरज की रोशनी भी नहीं पहुँचती इसलिए गाउं के ही कुछ इंजीनियरों ने मिलकर एक बड़ा सा आईना बना कर पहाड़ों पर लगाया है जिससे सूरज की रोशनी रिफलेक्ट होकर इस गाउं तक पहुँचती है नमबर चार पर है कुंफू गाउं चीन के तियांजू में एक गाउं है जिसे कुंफू विलेज के नाम से जाना जाता है यहां के लोग अपने हुनर की वज़ा से पूरी दुनिया में मशूर है इस गाउं में शायद ही कोई ऐसा होगा जिसे कुंफू ना आता हो दुनिया भर से लोग इस गाउं को देखने आते हैं और कई लोग गाउं वालों से कौंफू भी सीखते हैं नमबर तीन पर है इस्पेन का नीला गाउं इस्पेन में जुचकार नाम का एक गाउं है जो पूरी तरह से नीला है यानि यहां हर किसी का घर नीले रंग का है साल 2011 में यहां एक 3D फिल्म के लिए कुछ लोगों ने अपने घरों पर नीला रंग लगवाया था इसके बाद बाकी गाउं वालों को भी ये रंग बहुत पसंद आया और आज गाउं के हर घर पर नीला रंगी लगा हुआ है नमबर दो पर है नीदर लेंड का गियर्थुन गाउं गियर्थुन गाउं अपनी खुपसूलती के साथ एक खास वज़ा से भी जाना जाता है और वो वज़ा है कि उस गाउं में एक भी सड़क नहीं है इस वज़ा से इस गाउं में ना तो किसी के पास कोई कार दिखती है और ना ही किसी के पास कोई बाइक इसके पीछे ये वज़ा है कि ये गाउं पूरी तहा से पानी के उपर बसा हुआ है यहां के लोग कहीं भी आने जाने के लिए नावों का इस्तिमाल लेते हैं इस अनोखे गाउं में घुमने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते है नमबर एक पर एक ऐसा गरीब गाउं है जहां के लोगों के साथ धोका किया गया ये नेपाल का एक गाउं है जिसका नाम हौकसे गाउं है इस गाउं को एक किडिनी विलेज के नाम से भी जानते हैं इस गाउं का लगभग हर शक्स एक किडिनी के सहारे ही जिन्दा है यहां के लोगों ने अपनी एक किडिनी बेज दी है कहते हैं कि मानो अंगों की तसकरी करने वालों ने इन लोगों को पैसों का लालच दे कर उनकी किडिनिया निकाल ली और गाउं वालों से कहा कि ये तो फिर उग आती है मासूम और गरीब गाउं वाले उनकी चाल को समझ नहीं सके आज इस गाउं को लोग किडिनी वैली भी कहते हैं आपको इन में से अजीब गाउं कौन सा लगा, कमेंट में जरूर बताना, वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेर जरूर करिए, मिलते हैं किसी नई वीडियो में